कविता को गाली देने पर कविता के पती रौनित बिस्वास का फूटा अली गोनी पर गुस्सा कहा घर में हो रहा है फिसिकल वॉयलिंस कविता को सैट देख रौनित हो गए थे एमोशनल वेल क्या कुछ कहा कविता के पती ने चल ये जानते हैं हाली में हमने बिग बॉस की एपिसोड में अली गोनी और कविता कोश्य के बीच घुमासान लडाई देखी थी गुस्से में आकर अली ने कविता को गाली भी देदी थी इस जगडे के बाद कविता काफी अपसेट हो गए थी और बिग बॉस से उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि वो इस पैटर को सीरिसले ले और फिर जाकर बिग बॉस ने अली को नॉमिनेट कर दिया वही इटाइम्स ने इस पूरे इंसिडेंट पर कविता के पती रौनित बिस्वास से उनका रियाक्शन जानना चाहा रौनित एंटर्व्यू में कहा मुझे बहुत हट हुआ है और मैं रोया भी क्योंकि हमने इन चीज़ों के लिए शोसाइन नहीं किया था फिजिकल वालिंस के लिए हमने ओफर एकसेप नहीं किया था चाहे वो डिरेक्ली हो या इंडिरेक्ली फर्क नहीं पड़ता अगर मेरी वजह से किसी को हट हुआ है तो मैं जाकर मावी मागूंगा और उस वक्त के लिए मैं अपना गुस्ता भूल जाओंगा मुझे बुरा इसलिए लगा क्योंकि एक आत्मी नहीं ऐसा किया मैंने बिग बहुत से बेटा आक्शन और पनिश्मेंट की उमीद की थी प्रोमो देखकर ही मैं काफी डिस्टर्ब हो गया था मेरी सैडनेस जब दूर हुई जब मैंने कविजा को देखा और ये सोच अचाहे कुछ भी हो जाए ये किसी के सामने नहीं जुकने वाली वो बाहर और स्ट्रॉंग बन कर आएगी वही रौनित के हिसाब से उन्हें शो में जैस्मिन बहुत ही फेक लगती है तो क्या कहना है आपका रौनित के इन स्टेटमेंट्स को लेकर बताई ये हमें कमेंट सेक्शन में और देखते रही है टेली मसाला